हेलो दोस्तों, आप सभी का सोनी मलिक के किचन में स्वागत है। और आज हम रेस्टोरेंट से भी बढ़िया और स्वादिष्ट पानी आ जाए और घर वाले आपके तारीफ़ करने से खुद को रोक नहीं पाए, ऐसी मटर पनीर बनाएँगे। तो चलिए इसकी जल्दी सी रेसिपी देख लेते हैं। मटर पनीर बनाने के लिए यहाँ मैंने एक कढ़ाई ली हूँ, गैस ऑन करेंगे और हाई फ्लेम पे कढ़ाई को गर्म होने देंगे। कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे, तेल गर्म हो गई है, हम इसमें एक चम्मच बटर डालेंगे। बटर की जगह आप एक चम्मच घी का भी यूज़ कर सकते हैं और बटर को हम अच्छे से पैन में फैला लेंगे, जिससे बटर हमारा जल्दी से गर्म भी हो जाएगी और ये मेल्ट भी हो जाएगी। बटर से हमारा मटर पनीर का स्वाद बहुत ही डिलीशियस होगा और आप देख सकते हैं बटर हमारे अच्छे से गर्म हो गई है। तो अब हम इसमें पनीर डालेंगे। यहाँ मैंने 200 ग्राम पनीर ली हूँ, ये बिल्कुल फ्रेश पनीर है। तो आप जब भी मटर पनीर बनाएँ तो रेस्टोरेंट स्टाइल मटर पनीर बनाने के लिए आप फ्रेश पनीर का ही यूज़ करें। पनीर को हम अच्छे से पलटते हुए इसे दोनों तरफ से ब्राउन होने तक हल्का सा फ्राई कर लेंगे और आप देख सकते हैं पनीर हमारे हल्के से फ्राई हो गए हैं। तो अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे और बचे हुए बटर या तेल में हम प्याज डालेंगे। यहाँ मैंने एक बड़े साइज का प्याज को इस तरीके से रफली कट कर ली हूँ। आप अगर छोटे प्याज ले रहे हैं तो दो प्याज ले सकते हैं। और अब हम इसे एक मिनट के लिए भून लेंगे। छः से सात लहसुन की कलियाँ डालेंगे, दो टुकड़ा अदरक का डालेंगे। गैस का फ्लेम इस टाइम पे हाई टू मीडियम रखेंगे और हम इसमें एक हरी मिर्च को इस तरीके से तोड़कर डालेंगे और अब हम इन सभी इंग्रेडिएंट को अच्छे से भून लेंगे, जिससे इसका कच्चापन ख़त्म हो जाएगा और इन सभी इंग्रेडिएंट को हम सुनहरा कलर आने तक भून लेंगे। और अब हम इसमें बड़े टुकड़ों में कटे हुए टमाटर डालेंगे। यहाँ मैंने मीडियम साइज़ के दो टमाटर ली हूँ। टमाटर को हम अच्छे से इन सभी इंग्रेडिएंट के साथ अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे। गैस का फ्लेम इस टाइम पे मीडियम रखेंगे और जब तक टमाटर हमारे भुन रहे हैं तब तक हम पनीर को कट कर लेते हैं। और आप देख सकते हैं पनीर हमारे ठंडे हो गए हैं, तो हम इसे नाइफ से अच्छे से कट कर लेंगे। आप इसे अपने पसंदीदा आकार में भी इसे कट कर सकते हैं। यहाँ मैं इसे क्यूब के आकार में कट कर रही हूँ और आप देख सकते हैं पनीर हमारे कितने ज़्यादा सॉफ्ट है। मैं आपको इसका पीस उठा के दिखाती हूँ। पनीर हमारे फ्राई होने के बाद भी ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट बने हैं। टमाटर को भूनते हुए एक मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं टमाटर हमारे सॉफ्ट भी हो गए हैं। इस टाइम पे गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे 20 से 25 सेकंड के लिए और अब हम इसमें सात से आठ काजू के टुकड़े डालेंगे और हम इन सभी को काजू के साथ भी अच्छे से मिक्स करके भून लेंगे और अब हम गैस का फ्लेम ऑफ़ कर देंगे और इन सभी इंग्रेडिएंट को हम अच्छे से ठंडा होने देंगे। और आप देख सकते हैं हमारे प्याज और टमाटर अच्छे तरीके से ठंडे हो गए हैं। अब हम इसे पीसने के लिए जार में ट्रांसफ़र करेंगे और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने इसे जार में डाल ली हूँ और इसका फ्लेवर और बढ़ाने के लिए हम इसमें धनिया पत्ती के डंठल डालेंगे। इससे इसका फ्लेवर रेस्टोरेंट से भी बहुत ही बढ़िया आएगी। और अब हम इन सभी मसालों को अच्छे से पीस लेंगे। और आप देख सकते हैं, यहाँ मैंने प्याज लहसुन को अच्छे से पीस ली हूँ और इसका बिल्कुल गाढ़ा पेस्ट बनके तैयार हो गई है। और अब हम सेम कढ़ाई को फिर से गर्म होने के लिए रखेंगे। हम इसमें दो चम्मच तेल डालेंगे। आप तेल की जगह बटर भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच जीरा डालेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और अब हम इसमें सूखे खड़े गरम मसाले डालेंगे। यहाँ मैंने दालचीनी, लौंग, इलायची ली हूँ। इन सभी मसालों को हम तेल में डालेंगे और एक तेज पत्ता डालेंगे और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले हमारे अच्छे से पक गए हैं। हम इसमें एक कप फ्रेश मटर डालेंगे। यहाँ मैंने फ्रेश मटर का यूज़ की हूँ क्योंकि अभी विंटर चल रहा है तो मटर हमारे बहुत ही बढ़िया और फ्रेश बाज़ार में आ रहे हैं। और अगर आपके पास फ्रेश नहीं है तो आप फ्रोज़न मटर का भी यूज़ कर सकते हैं। हाफ़ टी स्पून या स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और फिर से हम एक बार इन सभी इंग्रेडिएंट को अच्छे से मटर के साथ मिक्स करते हुए भून लेंगे। और अब हम इसमें दो से तीन चम्मच पानी डालेंगे जिससे मसाले हमारे जलेंगे नहीं। और अब हम इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। हाफ़ टी स्पून या आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तीखे के लिए हम इसमें एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हम इन सभी मसालों को मीडियम फ्लेम पे ही एक बार फिर से अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे। इस तरीके से पानी डाल के आप मसाले भूनेंगे तो मसाला का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आएगी। और अब हम इसमें ग्राइंड किए हुए अदरक, लहसुन, टमाटर का पेस्ट डालेंगे और इस पेस्ट को भी हम मटर के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और इस टाइम पे गैस का फ्लेम आप 20 से 25 सेकंड के लिए हाई कर ले, जिससे मसाले हमारे और जल्दी भुनेंगे और अच्छे से पकेंगे। और अब हम इसे ढककर दो मिनट के लिए पकने देंगे। दो मिनट हो गए, हम इसे चेक कर लेंगे और आप देख सकते हैं मसाले हमारे काफ़ी अच्छे से मटर के साथ पक गए हैं और मटर भी हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। इस टाइम पे हम इसमें मलाई ऐड करेंगे और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने घर का फ्रेश मलाई ली हूँ। हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम इसमें दो चम्मच घर का बना फ्रेश मलाई डालेंगे। आप मार्केट वाले मलाई का भी यूज़ कर सकते हैं। क्रीम डालकर हम इसे अच्छे से ग्रेवी के साथ मिक्स कर लेंगे और इस तरीके से आप मलाई या क्रीम डालेंगे तो इसका स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाएगी। और आप देख सकते हैं क्रीम को या मैंने अच्छे से मिक्स कर ली हूँ और अब हम इसे ढककर एक मिनट के लिए और पकने देंगे। और आप देख सकते हैं क्रीम हमारे अच्छे से ग्रेवी में मिक्स होके पक गई है और ग्रेवी से बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आ रही है। और इस टाइम पे हम इसमें एक कप पानी डालेंगे। यहाँ मैंने एक कप पानी को जार में डालकर अच्छे अच्छे से धो ली हूँ। पानी डाल करके हम गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे, जिससे ग्रेवी में अच्छे से और इंस्टेंट बॉईल आ जाएगी। और आप देख सकते हैं ग्रेवी हमारा बॉईल होना स्टार्ट हो गई है। तो इस टाइम पे हम इसमें फ्राई किए हुए पनीर डालेंगे और अब हम पनीर को ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप देख सकते हैं हमारा मटर पनीर एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल बनके तैयार हो गई है। इसे और भी ज़्यादा फ्लेवरफुल बनाने के लिए हम इसमें एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डालेंगे और गरम मसाले को हम ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम इस टाइम पे मीडियम ही रखेंगे और अब हम इसमें रेस्टोरेंट वाली सीक्रेट और फ्लेवरफुल इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे। हम इसमें एक चम्मच भुनी हुई कसूरी मेथी लेंगे और इसे हाथों से अच्छे से मसलते हुए ग्रेवी में डालेंगे और ग्रेवी को हम अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे हम इसे 20 से 25 सेकंड के लिए पकने देंगे जिस और अब आप देख सकते हैं हमारा रेस्टोरेंट स्टाइल मटर पनीर बनके तैयार हो गई है और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और अब हम इसे चलिए गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। आप इस तरीके से मटर पनीर बनाएँगे तो घर में बच्चे हो या बड़े सभी को बहुत पसंद आएगी। और आप इसे पूड़ी, चपाती, नान, जीरा राइस किसी के भी साथ खाएँ, ये खाने में बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस लगेगी। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें। मैं आप सभी के लिए ऐसी इजी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी लाती रहूँगी। तो मिलती हूँ मैं आप सभी के साथ एक और नई रेसिपी में। Thanks for.